हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का MR VYAS के अंदर स्वागत है। और आज एग्जैक्टली हम बात करेंगे क्या विदाउट बैकलिंक के कोई साइट रैंक कर सकती है। उसका एक छोटा सा एग्जांपल, एक केस स्टडी की तरह मैं आपको यहां पे बताऊंगा कि कैसे विदाउट बैकलिंक के एक पोस्ट एवरी मंथ 5000 से ज्यादा विजिटर्स किसी साइट पे लेकर के आता है बिना किसी बैकलिंक के। तो बैकलिंक का अल्टरनेटिव क्या है, मैं क्या टूल यूज करता हूं जो मेरे सारे काम इजी कर देता है, पूरा इस वीडियो के अंदर डिटेल से बताने वाला हूं। वैसे विदाउट बैकलिंक को कैसे रैंक करना, मैं बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूं, तो ये more of a case study रहेगा, उस चीज का प्रूफ रहेगा कि what I am telling you is something which is really working. So without wasting time, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, ऐसे ही एक्सक्लूसिव और एडवांस टिप्स चाहिए तो मेक श्योर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अभी तक 9 डेज फ्री ब्लॉगिंग मास्टरी ट्रेनिंग को ज्वाइन नहीं किया, link is in the description. 3900 लोग आज की डेट तक ज्वाइन कर चुके हैं and they learn how to start the blogging. So without wasting time चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे, लाइव स्टैट्स के साथ में हम काम करेंगे and will talk about how और ये कैसे काम कर रहा है। सो, हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। सबसे पहली चीज गाइस, जैसे कि आपको पता है साउंड प्रूफ आइडिया एक ऐसी साइट है जहां पर एक्चुअली मैं seo के इंप्लीमेंटेशंस करता हूं और उसकी केस स्टडीज आपके सामने लेके आता हूं। Blogging is more more about branded website जहां पे आपके डिमांड के हिसाब से मैं जस्ट कंटेंट पेश करता हूं, but actually I am not doing any sort of an SEO. But ये साइट है, इसीलिए मैं इसकी केस स्टडीज आपके सामने बार बार लेके आता रहता हूं। और यही एक चैनल है मेरे हिसाब से जो एवरी सिंगल पोस्ट और कीवर्ड की स्टडी आपके सामने लेकर के आता है। सो अगर आप इस चीज की वैल्यू समझते हैं, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बहुत ही प्रेशियस मोमेंट है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं गाइस, ये है एनालिटिक्स का डेटा साउंड प्रूफ आइडिया, और यहां पर मैंने पिछले 30 दिन का रिकॉर्ड लगाया हुआ है, लास्ट 30 डेज का। तो यहां पे देख सकते हैं ये वाला कंटेंट है जहां पर पांच हजार तीन सौ चौपन सेशंस हुए हैं। मेरे एक सेशन के अंदर करीब करीब 1.17 पेज व्यूज होते हैं। मतलब आप कहीं ना कहीं समझ सकते हैं कि 6 से 7 हजार पेज व्यूज सिर्फ ये एक कंटेंट लेकर के मेरी साइट पे आ रहा है। एग्जाम्पल के लिए आप गूगल में डाल के देखते हैं ये कीवर्ड, आपको यहाँ पे बहुत सारी साइट दिखती है। सेकंड नंबर पे है साउंड प्रूफ आइडिया डॉट कॉम, और अगर इसकी इस पर्टिकुलर पोस्ट को मैं अगर एचरेफ के अंदर डाल के देखता हूं, you should be able to see इस पे कोई बैकलिंक नहीं बनी हुई है, इस पे कोई डोमेन रेफर नहीं कर रहा है। तीन सौ उनतीस से ज्यादा कीवर्ड इसके एक्चुअली रैंक कर रहे हैं टॉप 100 के अंदर। तो ये कैसे हुआ और ये क्या काम है, तो क्या बैकलिंक सही में जरूरी है, और अगर आप बैकलिंक नहीं बना सकते तो आपको क्या अदर अल्टरनेटिव यूज करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज गाइस, इस चीज को आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटा सा नोटिस देना चाहता हूं। Let's start. Hey guys, अगर आप बिगिनर हैं और अगर आप ब्लॉगिंग की शुरुआत करना चाहते हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा आप एक बेस्ट फीचर होस्टिंग को प्रेफर करें। एक ऐसी होस्टिंग जिसका डाउन टाइम कम हो, जिसका सपोर्ट अच्छा हो और जिसे मल्टीपल लोग यूज कर रहा हो। यहां तक कि मैं पर्सनली जिस होस्टिंग को यूज करता हूं, आज मैं आपके सामने उसको रिकमेंड करने वाला हूं। सिंपली आप आइए Hostinger dot in forward slash M R Vyas, जैसे आप इसको टाइप करते हैं आप डायरेक्टली होस्टिंगर की साइट पे आएंगे। यहां पे आने के बाद एज इन बिगिनर आपको शेयर्ड होस्टिंग को यूज करना है because that is enough for you to save money.
यहां पे आने के बाद आपको सिंपली यहां पर प्रीमियम वेब होस्टिंग को परचेज करना है। Why this is so is क्योंकि प्रीमियम वेब होस्टिंग में आपको एक फ्री डोमेन मिल जाता है जिससे आप सेवन हंड्रेड रुपीज बचा सकते हैं और साथ ही साथ आप सौ से ज्यादा वेबसाइट होस्ट कर पाएंगे। रीजन इज क्योंकि एक ब्लॉगर अपनी लाइफ में दो सौ तीन वेबसाइट की शुरुआत जरूर करता है। तो या तो आप प्रीमियम वेब होस्टिंग, लेकिन अगर आपका बजट लेस देन फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज है तो आप सिंगल वेब होस्टिंग के साथ जा सकते हैं। यहां पे आने के बाद आपको एड टू कार्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप एड टू कार्ट क्लिक करेंगे आपको पेमेंट विंडो पे भेज दिया जाएगा। यहां पर आप मिनिमम ट्वेल्व मंथ का प्लान यहां पर पे चूज करें जिसकी कॉस्टिंग होती है two thousand nine hundred eighty eight rupees. लेकिन अगर आप यहां पर एक Promo कोड यूज करेंगे MR VYAS, तो उस Promo कोड से आपको एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। जैसे आप इसको क्लिक करते हैं एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट three thousand five hundred twenty six rupees से रिड्यूस होकर three thousand two hundred seventy one rupees. और सिंपली आपको सबमिट सिक्योर पेमेंट करके आपका अकाउंट क्रिएट कर देना है। ओके सर, इसी के साथ गाइस आपको होस्टिंगर की होस्टिंग परचेज करने के बाद अगर आप इस पर्टिकुलर लिंक पे आएंगे तो आपको मेरी तरफ से दिया जाएगा डॉलर टू हंड्रेड वर्थ का ब्लॉगिंग का कोर्स, जहां पर आपको फ्री की प्रीमियम थीम विथ लाइसेंस की मेरा खुद का एक ब्लॉगिंग का कोर्स और साथ ही साथ इलेवन स्टेप की सीक्रेट ब्लॉगिंग गाइड भी मेरी तरफ से दी जाएगी। अगर आप इंटरेस्टेड है दोनों लिंक्स डिस्क्रिप्शन में जरूर उससे बाय कीजिएगा। चले चलते हैं वीडियो, होपफुली आप उस गिफ्ट को भी जरूर क्लेम करेंगे जिससे आपको एडवांटेज जरूर मिलेगा। चलिए come back to the point. So basically guys यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्री हंड्रेड ट्वेंटी नाइन कीवर्ड्स है जो रैंक कर रहे हैं। अभी हम बात करेंगे कि ये हो क्यों रहा है और किस लिए हो रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज गाइस, बैकलिंक एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अभी बैकलिंक दो टाइप की होती है। एक होती है जो आप एक्सटर्नल साइट से लेकर के आते हैं, जैसे मेरी साइट पे अगर आप मुझे बैकलिंक देते हैं that is known as an inbound backlink from the external sources. लेकिन एक सबसे पावरफुल बैकलिंक होती है जो आपके पास में होती है और वो होती है आपकी इंटरनल बैकलिंक। यस गाइस, अगर आप इंटरनल बैकलिंक पे सबसे ज्यादा फोकस करेंगे तो आपकी साइट का कोई भी कंटेंट जो सबसे ज्यादा रैंक कर रहा है या फिर जिस पे गूगल का ट्रैक्शन है उससे आप आपकी साइट की रैंकिंग को इंप्रूव कर सकते हैं। इसके लिए गाइस जो मैं एक पर्सनली टूल यूज करता हूं जिसको लेकर के मैंने डिटेल वीडियो भी बनाया हुआ, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, जरूर जाके पढ़े अगर आप फ्री में ऑर्गेनिक ट्रैफिक चाहते हैं। तो गाइस अगर मैं चलता हूं मेरे इस पर्टिकुलर टूल के बैकएंड में, यह है साउंड प्रूफ आइडिया का वर्डप्रेस का एडमिन, और इस पोस्ट को मैंने यहां पे सर्च किया और देख सकते हैं मैं जो यहां पे एक टूल यूज करता हूं जिसका नाम है link whisper. Link whisper एक one of the most powerful tool है जो मेरी हेल्प करता है इंटरनल बैकलिंक मैनेजमेंट को लेकर के, क्योंकि आप किस पोस्ट को किस पोस्ट से लिंक करते हैं, उसका एंकर टेक्स्ट क्या है, वही डिसाइड करता है कि वो कंटेंट रैंक करेगा या नहीं करेगा। इस पर डिटेल वीडियो मैं फिर से बोलूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको जरूर जाके पढ़िएगा। तो अगर मैं इस पोस्ट को उठा के देखूं तो आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर पोस्ट के अंदर मैंने छह लिंक है जो मेरी साइट के दूसरे दूसरे कंटेंट से इसको दे के रखी है। अगर मैं इसको ओपन करता हूं तो यहां पर कोई ये एंकर टेक्स्ट है, ये एंकर टेक्स्ट है, ये एंकर टेक्स्ट है। तो यहां पर मेरा पूरा कंट्रोल रहता है कि किसी पोस्ट को मुझे किसी कीवर्ड के लिए रैंक करवाना है, किस कंटेंट से लिंक लेनी है या किस कंटेंट से मैंने लिंक लेके रखी है, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कौन सा एंकर टेक्स्ट मैंने यूज किया है जिससे मैं उस कंटेंट को रैंक करवा सकूं। अगर आपको इस चीज का कंट्रोल मैन्युअली करने जाएंगे तो शायद आप कर भी नहीं पाएंगे, इसलिए इस टाइप के टूल मैं यूज करता हूं जो मेरी काम इजीली कर देते हैं। मैं एवरी मंथ यहां पे आके क्रॉस चेक करता रहता हूं कि कौन सा कीवर्ड मैप्ड है, कौन सा नहीं है, किसको इनबाउंड लिंक मिली हुई है, किसको नहीं मिली हुई है, ताकि मैं उसके हिसाब से चेंजेस करता हूं और रैंकिंग को इजीली इंप्रूव कर सकता हूं। तो ये टूल मुझे हर तरीके से हेल्प करता है। नंबर वन आप देख सकते हैं यहां पे पूरा वो लिंक जो मुझे इंटरनली मेरे ही वेबसाइट के किसी पोस्ट से मिली हुई है, और दूसरी जो लिंक है वो है आउटबाउंड इंटरनल लिंक, मतलब इसी पोस्ट के अंदर से 14 ऐसे लिंक है जो मैंने मेरी ही वेबसाइट के दूसरे कंटेंट को दिए, तो इसका भी मेरा पूरा कंट्रोल रहता है। मतलब जितना इंटरलिंकिंग आप पावरफुल करेंगे उतनी एक्सटर्नल बैकलिंक की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। That is what the crisp. Okay, her bar external backlink की जरूरत नहीं पड़ती, इसलिए मुझे जो बैकलिंक मिलती है मोस्टली होम पेजेस पे मिलती है, लेकिन उस चीज का पावर कैसे यूज करना है, दो वीडियोस आपको मैं सजेस्ट करूंगा। एक the most powerful backlink within 24 hours, और दूसरा ये जो टूल है उसका वीडियो, दोनों के लिंक आपको फर्स्ट और सेकंड लिंक मिल जाएगी, जरूर जाके उसको देखिएगा। और ये वो लिंक का स्टेट्स है जहां पे मुझे ये कंट्रोल रहता है कि मैं इस पर्टिकुलर लिंक से या फिर इस पर्टिकुलर पोस्ट से कितनी अदर वेबसाइट को लिंक दे रहा हूं। तो आप देख सकते हैं यहां पे मैं आठ ऐसी वेबसाइट है, ग्लोबल वर्क जो भी है, ये ग्लासडोर है, फॉर्ब्स है, इनला फ्लो जो भी है, तो इस तरीके की जो मुझे जेन्युइन वेबसाइट लगती है जहां पे मुझे लगता है कि मुझे इस कंटेंट को मैप करना चाहिए, उसके साथ कंटेंट करता हूं। तो ये जो पोस्ट है seo की एवरी कंडीशन को फॉलो करता है, प्रॉपरली इंटरनल लिंक्ड है, उसके प्रॉपर एंकर टेक्स्ट के साथ में प्रॉपरली आउटबाउंड इंटरनल लिंक है, ताकि उसका ट्रैफिक में मेरी वेबसाइट के दूसरे पेजेस, जैसे अभी आपको देखा वहां पे छह से सात हजार पेज व्यूज जो भी है वो सात हजार पेज व्यूज बीस से तीस परसेंट उसका ट्रैफिक मेरे दूसरे पेज व्यूज पे भी जाता है, राइट। वो क्यों जाता है? Because this is done perfectly, okay. और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, गूगल की नजर में थोड़ा अच्छा बनना पड़ेगा, तो हमें कहीं ना कहीं एक्सटर्नल सोर्सेज के साथ भी लिंक करना होगा जो आपके कंटेंट को जस्टिफाई करे। अगर मैं ये बोलता हूं, अगर आप किसी कंटेंट को उठा के देख लीजिए, let's let's pick up this content. इस कंटेंट के अंदर मैं जब बोल रहा हूं कि कोविड नाइनटीन की वजह से ये हो गया, उसकी वजह से ये हो गया, लोग वर्क फ्रॉम होम कल्चर में जा रहे हैं according to the Gallup news, तो ये एक रिसोर्स है। मतलब मैं जो यहां पे बोल रहा हूं, I am trying to justify कि ये मेरा खुद का रिसर्च कंटेंट है और लोग इस पे ऑलरेडी रिपोर्ट पब्लिश कर चुके हैं। तो अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट 56% ऑफ अमेरिकन ने ये काम चालू किया कोविड नाइनटीन के अंदर। तो मतलब मैं किसी न किसी डेटा को बैक करने के लिए एडिशनल सोर्सेज से जरूर लिंक करता हूं और आपको भी सजेस्ट करता हूं। This is one of the best powerful way to get rank your website without backlink. So I hope guys कि आपको इसमें बहुत ही डिटेल लर्निंग मिला होगा, and I am really grateful to announce you guys, अभी जो nine days free blogging mastery training जो आपने ज्वाइन की, this was a good program, आप में से सब लोगों ने ज्वाइन किया। अभी मैं से सेवन प्रोग्राम्स लॉन्च करने वाला हूं, कीवर्ड मास्टरी, नीश मास्टरी और SEO mastery, how to monetize mastery, content writing mastery और वन मोर। तो ये सबका प्लानिंग मैं कर रहा हूं। अगर आप सबका सपोर्ट सही से मिलेगा, फीडबैक देते जाइएगा। मैं एक कम्युनिटी पोस्ट के अंदर एक फॉर्म डालूंगा जहां पे मुझे आपके सजेशंस चाहिए, ताकि वो सारा एरियाज मैं उन कोर्सेज के अंदर कवर करूं, ताकि आप लोगों की ब्लॉगिंग जर्नी इजी हो सके। With the blog, with the YouTube and with the affiliate marketing, how you can generate multiple source of income, that is what my goal to bring in front of you. I am very excited, बहुत प्लानिंग चल रहा है उस पर। सो पॉइंट इज कि आई होप कि इस वीडियो में आपको बहुत सारी चीजें जानने को मिली होगी। अगर नहीं मिली है तो कमेंट करके बताएं, अगर कुछ मिसिंग रह गया, अगर मिली है तो भी बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। सो गाइस आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।